हेलो फ्रेंड्स, आजकल बारिश का मौसम शुरू हो चुका है और बारिश के मौसम में बच्चे को रैशेस का ख़तरा ज़्यादा बढ़ जाता है। बारिश के मौसम में नमी की वजह से बच्चों को ज़्यादा देर तक डायपर पहनाने से baby को रैशेस हो सकते हैं। ये मानसून में होने वाली कॉमन प्रॉब्लम है। छोटे बच्चों की स्किन हेल्दी और हाइजीन रहे, इसके लिए इस मौसम में उन्हें एक्स्ट्रा स्किन केयर की ज़रूरत होती है। बच्चों की स्किन रैशेस फ्री रहे, इसके लिए मार्केट में कई तरह की rash फ्री क्रीम भी मिलती है, लेकिन आप कुछ घरेलू उपायों से भी इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले तो आपको सफाई का ध्यान रखना चाहिए। गीलेपन होने की वजह से किसी भी तरह की स्किन प्रॉब्लम से बचने के लिए डायपर वाली जगह को साफ़ और सूखा रखें। शिशु की पॉटी या सूसू करते ही डायपर को तुरंत बदल दें। डायपर हटाने के बाद गीले और मुलायम कॉटन के कपड़े से आप स्किन को साफ़ करें और दूसरा डायपर पहनाने से पहले थोड़ी देर के लिए आप baby को डायपर फ्री रखें और स्किन को सूखने दें। उसके बाद ही आप बच्चे को दोबारा से डायपर लगाएँ। और अगर बच्चे को रैशेज़ हो गए हैं तो कोकोनट ऑयल लगाएँ वहाँ पे। नारियल तेल में मौजूद एंटी फंगल, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण बच्चे की स्किन को मुलायम और मॉइस्चराइज करने के साथ ही रैशेज़ को भी ख़त्म करते हैं। दिन में दो तीन बार लगाने से स्किन पर नमी भी बनी रहेगी और बच्चे का रैशेज़ भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। उसके अलावा आप एक टब पानी में आधा कप सेंधा नमक डालें और 15 से 20 मिनट तक baby को इस पानी में बिठा कर रखें। सेंधा नमक से सूजन कम होती है और रैशेज़ पैदा करने वाले बैक्टीरिया का खात्मा होता है। उसके अलावा अगर बच्चे को रैशेज़ हो रहे हैं तो उस जगह पर थोड़ा सा दही लगा दें। दही घर में बना हुआ होना चाहिए। दही में सूजन कम करने वाले प्रॉपर्टी होती है और प्रोबायोटिक होते हैं जो इन्फेक्शन को भी दूर करते हैं। उसके अलावा आप एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। Aloe vera gel skin rashes को ठीक करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। इससे जलन और सूजन की समस्या भी कम होती है और ये स्किन को ठंडक भी पहुंचाता है। दिन में दो तीन बार इसे लगाने से रैशेज़ पैदा करने वाले बैक्टीरिया नष्ट हो जाते हैं। एलोवेरा जेल आप घर में अगर प्लांट लगा हुआ है तो आप उसकी लीफ को काट लें और उसमें से आठ दस मिनट के लिए रख दें। जब येलो लिक्विड निकल जाए फिर आप वो जेल निकाल कर उसको आप मिक्सचर में ग्राइंड कर लें और इस चीज़ का ध्यान रखें कि मिक्सर में उससे पहले कोई मसाला वगैरह ना पीसा हो, क्योंकि इससे बच्चे की स्किन में और ज़्यादा लग सकता है और और ज़्यादा रैशेज़ बढ़ सकते हैं। उसके बाद आप जब जेल बना लें तो उसको आप फ्रिज में रख सकते हैं और जब आपको लगाना हो आप 10 मिनट के लिए उसको रूम टेम्परेचर पे आने दें, हल्का सा ठंडा हो रहेगा और इससे बच्चे को बहुत जल्दी ठंडक भी पहुंचेगी और जब दिन में दो तीन बार आप इस तरह से लगाएंगी तो रैशेज़ बहुत जल्दी अच्छा हो जाएगा।